सलमान चिश्ती की किताब इन दिनों सुर्खियों में है। पूरा मामला क्या है और क्यों ये किताब सुर्खियों में है, पूरी स्टोरी बताएंगे। साथ ही ये भी बताएंगे कि किताब भारत में बैन क्यों हुई थी। सलमान चिश्ती की किताब द सैटेनिक वर्सेस 1988 में प्रकाशित हुई थी। ये किताब बेहद विवादित रही। सलमान चिश्ती तीन दशक से लगातार धमकियों का सामना कर रहे हैं। उन्हें कट्टरपंथी हमेशा निशाना बनाते रहे हैं। वह अमेरिका से लेकर भारत तक जहां भी जाते हैं उनका व्यापक विरोध होता है। Salman Rushdie जिंदगी और मौत से जूझ रहे हैं। अमेरिका के न्यूयॉर्क शहर में उन पर चाकू से हुए हमले के बाद एक बार फिर उनकी किताब द सैटेनिक वर्सेस चर्चा में है। ये पहली किताब थी जिसने Salman Rushdie को दुनिया भर में प्रसिद्ध कर दिया था। ये वही किताब थी जिसकी वजह से Salman Rushdie कट्टरपंथियों के निशाने पर आ गए थे। भारत समेत दुनिया के तमाम देशों में उनके कार्यक्रम एक के बाद एक बैन होने लगे थे। उनके खिलाफ हत्या के फतवे जारी होने लगे थे। आइए समझते हैं कि कैसे एक किताब ने उनकी पूरी जिंदगी बदल कर रख दी। Salman Rushdie की किताब द सैटेनिक वर्सेस सितंबर 1988 में प्रकाशित हुई थी। ब्रिटिश भारत लेखक Salman Rushdie की जिंदगी इसी किताब के बाद पूरी तरह से बदल गई। 1981 में प्रकाशित हुई मिडनाइट चिल्ड्रंस के लिए उन्हें बुक प्राइज भी मिल चुका था। उसके ठीक सात साल बाद प्रकाशित एक किताब ने उनकी जिंदगी बदल दी। उन्हें द सैटेनिक वर्सेस के बाद लगातार मौत की धमकियां मिलने लगी। उनका घर से बाहर निकलना मुश्किल हो गया था। 14 फरवरी उन्नीस सौ नवासी को ईरान के इस्लामिक नेता अयातुल्ला खोमेनी ने Salman Rushdie के खिलाफ एक फतवा जारी किया। आयतुल्लाह ने कहा था कि Salman Rushdie ने उनकी किताब में इस्लाम की निंदा की है। उसने कहा था कि Salman Rushdie को इस जुर्म की ऐसी सजा मिलेगी कि दुनिया जिसे दशकों तक याद करेगा। Salman Rushdie के खिलाफ मौत के फतवे भी जारी हुए थे। इस्लामिक कट्टरपंथी Salman Rushdie का सिर कलम करना चाहते थे। सलमान इसके बाद से ही खतरनाक धमकियों का सामना कर रहे हैं। उनके कार्यक्रमों के दौरान आगजनी होने लगी। कई जगहों पर उनकी किताबें बैन हुई तो कुछ जगहों पर दंगे भड़के। उनकी किताबों की प्रतियां जलाई जाने लगी। धमकियों का सिलसिला इस हद तक बढ़ गया कि सलमान को डर कर छिपना पड़ा। सलमान पर लगातार हो रहे हमलों की वजह से सवाल उठा कि क्या दुनिया भर में कलाकारों के लिए अभिव्यक्ति का खतरा हद से ज्यादा क्यों है? अपनी किताब पर भड़के विवाद को लेकर खुद सलमान ने कहा था कि लोग बेवजह इस किताब को लेकर आहत होते हैं। सलमान ने एक कार्यक्रम के दौरान कहा था कि अगर आप किताब को पढ़ना नहीं चाहते हैं तो आप न पढ़ें। हिंदी में अगर सैटेनिक वर्सेस का अनुवाद करें तो उसका अर्थ होगा शैतानी आयतें। किताब के नाम पर मुस्लिम समुदाय पहले ही आक्रोशित हो गए थे। ये किताब इंग्लैंड में रहने वाले दो भारतीय मुसलमानों की कहानी है। किताब की कहानी दो अभिनेताओं के इर्द गिर्द घूमती है। दोनों कलाकार फ्लाइट से मुंबई से लंदन जा रहे होते हैं। एक का नाम जिब्रिल है जो सुपरस्टार है, दूसरा एक वॉइस ओवर आर्टिस्ट है जिसका नाम सलादीन है। इस प्लेन को एक सिख आतंकी हाईजेक कर लेता है। आतंकी और पैसेंजर के बीच बहस के दौरान आतंकी प्लेन में ही बम फोड़ देता है। दोनों कलाकार समुद्र में गिर जाते हैं और बच भी जाते हैं। यहीं से इनकी कहानी बदल जाती है। धर्म संस्थापक के जीवन से जुड़े किस्से जिब्रील के सपने में आने लगते हैं। यहीं से वह धर्म को दोबारा स्थापित करने की कोशिश करता है। इसे ही ईश निंदा के तौर पर मुस्लिम समाज देखता है। किताब के प्रकाशित होने के ठीक नौ दिन बाद यह किताब भारत में बंद हो गई थी। किताब पर बैन तत्कालीन राजीव गांधी सरकार ने लगाया था। किताब पर आरोप था कि इसकी वजह से धार्मिक सौहार्द बिगड़ रहा है। अमेरिका, ब्रिटेन, बांग्लादेश, दक्षिण अफ्रीका, सूडान, केन्या और दूसरे देशों में भी ये किताब बैन होने लगी। पहले ईरान में इस किताब को लेकर विरोध प्रदर्शन हुआ था। जैसे जैसे इस किताब पर विवाद बढ़ता गया, ईरान के मौलवियों को इस किताब के बारे में पता चला। अयातुल्लाह को इस समूह के किताब के बारे में जानकारी दी। उन्होंने दरअसल किताब के उस हिस्से को दिखाया था जिसमें इस्लाम के बारे में कुछ लिखा हुआ था। उनके निर्वसन को लेकर कुछ लिखा था। तथ्य के सामने आने के बाद ही किताब पर विवाद भड़क गया। सलमान की हत्या के लिए तीन मिलियन डॉलर की रकम इनाम के तौर पर रखी गई थी। सलमान इस ऐलान के बाद छिप गए थे। उन्हें छिपकर जिंदगी बितानी पड़ी। उन्हें हमेशा बॉडीगार्ड के घेरे में रहना पड़ रहा था। हर तरफ उनकी सिक्योरिटी का ख्याल रखा जा रहा था। उन्नीस तक दुनिया तेजी से बदल रही थी। दुनिया भर में अलग-अलग मूवमेंट सामने आ रहे थे। सलमान को सही वक्त का इंतजार था। उन्हें इस दौरान खुद को एक बार फिर सार्वजनिक जीवन में सक्रिय किया। वह देखते ही देखते अभिव्यक्ति, कला और स्वतंत्रता की आवाज बन गए। उन्होंने इस दौरान कई किताबें लिखी। साल 2000 में वह अपने बेटे जफर के साथ भारत भी आए। सलमान रुश्दी के जल्द ठीक होने की उम्मीद में उनके लाखों चाहने वाले हैं। ऐसा कहा जा रहा है कि उन्हें हमले में एक आंख गंवानी पड़ सकती है। लिवर में भी काफी चोटें आई हैं।